हेलो दोस्तों कैसे हो आप सभी, I hope आप सभी ठीक होंगे आज के इस वीडियो में आपको जिस मुवी के बारे में बताने वाला हूँ रिव्यू करने वाला हूँ, उसका नाम है एटॉन्मेंट इस मुवी को 2007 में रिलिस किया गया था और ये एक रोमेंटिक वाल ड्रामा मुवी है इस मुवी को एक नोवेल से लिया गया था जिसे एन मैकवैन के द्वारा 2001 में पब्लिस किया गया था इस मुवी की IMDV रेटिंग 7.8 की है और इसे रोटन टेमेटो में 83% फ्रेस बताया गया है इस मुवी की स्टोरी मुख्य रूप से तीन लोगों पर फोकेस करती है जिसमें कायरा नेतली जो की इसलिया टैलिस के रोल में निभा रही है उनके अलावा हमें जेम्स मैक्वे भी दिखते हैं जो की रोबी टेर्नल के रोल में है और उनके अलावा सौर्सी रोनेन भी हैं जो की ब्राउनी टैलिस के रोल में है और वो दिलिसिया टैलिस की छोटी बेहन का रोल निभा रही है इस मुवी में इनके अलावा भी हमें मूवी में और भी एक्टर्स दिखते हैं जैसे कि रोमालो गारिया, बेनेडित कमबरबेच इनके अलावा भी कई एक्टर्स हैं जिनकी एक्टिन हमें इस मूवी में बहुत छोटी देखने को मिलती है पर उनकी एक्टिन बहुत ही जोरूरी भी है इस म पर आपको यह मूवी देखने बहुत ही मज़ा आएगा यह मूवी थोड़ी स्लो फिल भी होगी आपको कहीं कहीं पर पर ये मूवी बहुत ही अच्छी है इस मूवी को आप जरूर देखिये का इस मूवी में नैथली और जेम्स मेक्वे की केमेश्ट्री बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाए गई है और सौरसी रोनेन को इस मूवी के लिए बेस्ट स्कोटिंग एक्टर्स के लिए ओसकर नोमिनेशन भी मिला है इस मूवी ने अपने 30 मिलियन बजट पे 130 मिलियन की कमाई की है इससे अंदाजा आप लगा सकते है के मूवी आपको किसी पसंद आएगी इस मूवी की एंडिंग बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है और भाई आप यकीन मानो आप दिल से रोध होगे इसके एंडिंग पे तो इस वीडियो में इस मूवी के बारे में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए होगे तो इसे लाइक करिएगा और इसे शेयर करिएगा ताकि आपके और भी दोज इस मूवी को देख सकें इस मूवी को डाउनलोड करने के लिए आप मेरे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं जिसका निक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहाँ पर मैंने ये और मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा ताकि मैं इस तरह के और मूवी आपके लिए ला सकूँ थैंक्स